हेलो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। codeigniter के इस video tutorial के इस सेक्शन में हम codeigniter के डायरेक्टरी स्ट्रक्चर को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। होता क्या है कि जब हम codeigniter को डाउनलोड करते हैं तो ये इसमें कोई सारा सब कुछ ही फोल्डर की सूरत में अवेलेबल होता है, कोई यूज़र इंटरफेस नहीं मिलता। इस तरह यूआई होती है, आपने डबल क्लिक करा और नेक्स्ट नेक्स्ट करने के बाद एक चीज़ इंस्टॉल हो गई और आपको एक बड़ा खूबसूरत और यूज़र इंटरैक्टिव ईजिली इंटरेक्ट करने वाला प्रोसीजर मिले। तो बिल्कुल ही सारे फोल्डर होते हैं और फाइल्स होती हैं, तो इनके देखकर आमतौर पे स्टूडेंट्स को थोड़ी सी परेशानी हो जाती है या थोड़ा सा वो कंफर्टेबल फील नहीं करते कि किस तरह की चीज़ है कि सब कुछ फोल्डर है। तो ऐसी कोई बात नहीं है, ये बहुत ही आसान है समझना और बहुत आसान है codeigniter कि अगर आप इस डायरेक्टरी स्ट्रक्चर को समझ जाएंगे तो आप बिल्कुल ईजिली इसको अंडरस्टैंड भी कर पाएंगे और इसको मज़ीद इन्हांस भी अपनी स्किल्स इस हवाले से कर सकते हैं। तो जिस तरह मौजूद है हेडिंग में codeigniter डायरेक्टरी स्ट्रक्चर, इस प्रेजेंटेशन में मैंने कुछ फोल्डर्स को डिस्क्राइब करने की कोशिश कीजिए। तो सबसे पहले जिसमें है एप्लीकेशन फोल्डर। इस फोल्डर के अंदर मज़ीद कुछ सब फोल्डर्स मौजूद हैं, जैसे कि कैश। इसके बारे में लिखा है ये फोल्डर जो है कैश फाइल्स को कंटेन करता है एप्लीकेशन की। जैसे कि आमतौर पर जब भी हम कोई एप्लीकेशन बनाते हैं तो आ, कोई भी हम ब्राउज़र पे कोई चीज़ रेंडर करते हैं और उसको चलाते हैं तो वो साथ में कैश में भी सेव हो जाती है। कैश में क्यों सेव होती है कि अगर उसी पेज को आपने दोबारा विजिट करना हो तो सर्वर तक एक्सेस ना जाए, दोबारा बैंडविड्थ आपकी जाए, कनेक्शन जाए और वापस डेटा फैच करे, तो वही चीज़ कैश में कंप्यूटर में सेव हो जाती है लोकली, वहीं से उसको फैच कर लिया जाता है और जिससे थोड़ी सी परफॉर्मेंस इंक्रीज़ हो जाती है। तो codeigniter में भी इस बात का ख्याल रखा गया है कि कैश के फीचर को यहाँ भी इनेबल रखा गया है और जब भी आपको एप्लीकेशन बनाते हैं तो उसकी कैश फाइल इस कैश फोल्डर में कंटेन होती रहती है। कन्फिग का फोल्डर है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ जो सारे फोल्डर्स के नाम लिखे हैं, ऑब्वियसली आपने हो सकता है चेक भी करो इस एप्लीकेशन फोल्डर में ये सारे फोल्डर, इनके बारे में थोड़ा सा हम आपको बिल्कुल ब्रीफ से डिस्क्रिप्शन देंगे। तो कन्फिग जो है वो वेरी इंपॉर्टेंट, मैंने सारा नाम लिखा हुआ है कि ये बहुत ज़्यादा अहम फोल्डर है फाइल कंटेनिंग के हवाले से। जैसे कि डेटाबेस कनेक्शन जब हमने बनाना होगा तो हम इसी फोल्डर के अंदर जाके कुछ फाइल है उसमें जाके कुछ एडिटिंग करेंगे तो डेटाबेस से कनेक्शन इस्टेब्लिश हो जाएगा। और भी इसके बहुत सारे इस्तेमाल आएंगे, बेस यूआरएल वगैरह से जब सेट करेंगे तो भी वो इसी फोल्डर में होता है। कंट्रोलर, ये हमारी एप्लीकेशन जो MVC है उसमें ये MVC model view controller, जो C है उससे कंट्रोलर बनता है और वो यही फोल्डर है।
जहाँ से हम अपने एप्लीकेशन को एक्सेस कर सकते हैं। यही वो पॉइंट है कंट्रोलर जहाँ से आप किसी भी codeigniter के एप्लीकेशन को एंट्री पॉइंट जिसे कहा जाता है। ना ही आप मॉडल को डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं और ना ही व्यू को। ऑब्वियसली अभी तो आप डेवलप करें तो हर फोल्डर को जाकर खोल सकते हैं, लेकिन जब एप्लीकेशन रन हो रही होगी, प्रोडक्शन में होगी या टेस्टिंग फेज में होगी, तो उसे सिर्फ कंट्रोलर से ही एक्सेस किया जा सकेगा। कोर, मेन और बेस क्लासेस आर यार, यहाँ पे कुछ मेन क्लासेस हैं जो कि हम अपने किसी भी एप्लीकेशन जब बनाते हैं codeigniter पे तो उन क्लासेस को इनहेरिट कराते हैं एक्सटेंड्स के कीवर्ड के साथ। तो इंशाल्लाह जब हम करेंगे तो इसके बारे में और मज़ीद देखेंगे। हेल्पर क्लासेस अवेलेबल हैं जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा ये आसानी कर देती है कि बहुत सारा कोड इसमें पहले से मौजूद है, आप बस उसका फंक्शन और उसका ख़ास कोड है वो यूज़ कीजिए तो सारा कोड ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाता है। कुछ मज़ीद फोल्डर भी बाकी हैं एप्लीकेशन फोल्डर में कि लैंग्वेजेस का एक फ़ोल्डर मौजूद है कि ना जो लैंग्वेजेस से रिलेटेड फाइल्स हैं, अगर आपको किसी और एप्लीकेशन किसी और ज़बान के लिए एप्लीकेशन बनानी है तो जो सारी लैंग्वेजेस की डील होगी वो इस फोल्डर में। लाइब्रेरीज़ का फोल्डर यहाँ अवेलेबल है, तो लाइब्रेरीज़ क्लासें यहाँ पे अवेलेबल हैं जो कि डेवलपर को बहुत ज़्यादा हेल्प देती हैं, इनको भी हम देखेंगे। लॉग्स, कोई भी एप्लीकेशन चलती है तो साथ एक लॉग फाइल भी क्रिएट होती है, और ये अच्छी बात है कि लॉग फाइल क्रिएट हो, क्योंकि अगर खुदा ना खास्ता कहीं पे एप्लीकेशन क्रैश हो जाती है तो लॉग फाइल ही बहुत ज़्यादा हेल्प करती है कि किस जगह आके और किस पॉइंट पे आके एप्लीकेशन क्रैश हुई है, उसकी मदद से एरर को डिटेक्ट करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, बजाय कि शुरू से लेके चला जाए एप्लीकेशन को और उसको देखा जाए सारे पॉइंट, सारी टेस्टिंग यूनिट, एक एक यूनिट को टेस्ट किया जाए, तो लॉग फाइल से वो चीज़ बहुत आसान हो जाती है। Models using for database dealing और लॉगिन कोड। मॉडल ये भी MVC में जो एम है ये मॉडल उससे रिलेट करता है। इसमें हम सारा डेटाबेस का कोड रखते हैं जहाँ से डेटाबेस को लॉगिन किया जाता है और ना डेटाबेस की जो भी हमें क्यूरीज वगैरह लिखने होंगे वो सब यहाँ इस मॉडल में हम लिखेंगे। तो इसके बाद है थर्ड पार्टी का एक फोल्डर जिसमें हमें प्लगइन रखते हैं, अगर हमें ज़रूरत हुई अपने एप्लीकेशन में कोई ख़ास प्लगइन इस्तेमाल करने की तो वो हम इसमें रखेंगे। व्यू व्यू में वो सारा कोड मौजूद होता है जो भी हम ब्राउज़र पर डिस्प्ले करना चाहते हैं। जब भी ब्राउज़र पर कोई चीज़ डिस्प्ले होती है तो जो एंट्री पॉइंट है कंट्रोलर वो व्यू को रिक्वेस्ट देता है और व्यू वो उस एप्लीकेशन को रिसीव करता है और उसके मुकाबले में रिस्पॉन्ड करके आपको ब्राउज़र पर डिस्प्ले करता है। तो इसको भी हम देखेंगे। इसके बाद एप्लीकेशन फोल्डर के बाद उस नीचे एक और फोल्डर है सिस्टम फोल्डर।
सिस्टम फोल्डर, इसके बारे में सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि आप इसको टच नहीं कीजिएगा, यानी कि ऑब्वियसली खोल के आप देख लीजिएगा, लेकिन किसी भी फाइल में कोई एडिटिंग, कोई चेंजेस नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपकी पूरी एप्लीकेशन क्रैश हो सकती है। कोर का फोल्डर मौजूद है, यहाँ पे कोर फाइलें मौजूद हैं codeigniter की, जो एक्चुअली codeigniter framework जो है एक्चुअली वो यहाँ पर है, तो please do not modify anything. Database, database के ड्राइवर जो बताया गया कि सारे डेटाबेस की कॉम्प्लेक्सिटी को छुपा दिया गया है और आपको छोटे छोटे फंक्शन दे दिए गए हैं, तो वो सब यहाँ पे वो सारी कोडिंग इसके अंदर मौजूद है। फ़ॉन्ट, फ़ॉन्ट से रिलेटेड कोई नए फ़ॉन्ट आपने इंस्टॉल करने हैं, वैसे तो हम आमतौर पे गूगल फ़ॉन्ट को अपने व्यू में इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने कुछ बिल्टन करना है और कुछ लोकल सर्वर पे चलना है जस्ट लाइक that, तो वो यहाँ पे मौजूद होगा। हेल्पर्स, स्टैंडर्ड codeigniter के जो हेल्पर हैं, जो codeigniter ने खुद फराहम करने, जैसे यूआरएल को मेंटेन करना, कैश कुकी कंटेन करना और कितने टाइम के लिए, सब वो चीज़ें इस यहाँ पर अवेलेबल है। लैंग्वेजेस से फाइल मुराद, अगर कोई चीज़ आपको फाइल दरकार है या कोई चीज़ देखनी है तो वो लैंग्वेज के फोल्डर में। लाइब्रेरीज़ यहाँ मौजूद हैं। अच्छा, ये लाइब्रेरीज़ का फोल्डर वहाँ भी मौजूद था एप्लीकेशन में, तो यहाँ भी है। और तो वो ऐसा है कि वहाँ पे आप अपनी लाइब्रेरीज़ को भी ऐड करा सकते हैं और जो लाइब्रेरीज मौजूद हैं उनको एडिट, इनेबल, डिसेबल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ जो लाइब्रेरीज़ हैं इनको आप बिल्कुल नहीं टच करेंगे, क्योंकि सारे लाइब्रेरीज़ मेन फीचर और मेन फंक्शनैलिटी परफॉर्म कर रही होती हैं। जैसा कि लिखा है about calendar, file upload and send email. Email send करनी है तो वो ईमेल को किस तरह सेंड करना है, फाइल अपलोड होनी है तो वो उसको रिसीव करना है और सारी चीज़ें, तो वो सब इसके अंदर सारा कोड मौजूद है। और तीसरा एक और मेन फोल्डर है जो कि ऑब्वियसली आपने इसको देख चुके होंगे, यूज़र गाइड। तो इसमें सिंपल आपने जो इंडेक्स है एच टी एम एल, इसको डबल क्लिक करना है और आपके पास codeigniter की डॉक्यूमेंटेशन ओपन हो जाएगी और आप एक्सप्लोर करें codeigniter को। तो इस सेक्शन का मतलब सिर्फ आपको थोड़ा सा आपकी कॉम्प्लेक्सिटी और जो एक कन्फ्यूजन पैदा हो रही थी स्टूडेंट्स को कि इस एक फोल्डर डाउनलोड हो गया, इसके अंदर मज़ीद सब फोल्डर हैं और बहुत सारी फाइल्स हैं, तो उन चीज़ों के बारे में आपको थोड़ा सा क्लियर करना था कि कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, बहुत आसान है codeigniter. दो तीन फोल्डर से ही हम एक्चुअली डील करते हैं, इन सब फोल्डर में से हमारा बहुत कम वास्ता पड़ेगा और बल्कि कुछ फोल्डर्स को तो हम ओपन भी करने की ज़रूरत भी पेश नहीं आती। तो सिर्फ दो तीन ऐसी फाइलें और फोल्डर्स हैं, सॉरी फोल्डर्स हैं जिनको हम एक्सेस करेंगे और उनके अंदर भी एक्सेस करने के बाद भी उन्हें पूरा चेंज नहीं करेंगे, सिर्फ चंद एक चीज़ें जो हमें दरकार होंगी उनको बस मामूली से एडिट करेंगे और बाकी किसी चीज़ को हम ऐसा नहीं करेंगे। तो स्टे ट्यून, अगली सेक्शन में आपसे मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।